हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल में दोस्तों आज है 16 जून और 16 जून को SSE MTS के फर्ज सिफ्ट का एक्जाम समापत हो गया है फर्ज सिफ्ट का कम्पलीट एनलेसिस करेंगे इस वीडियो में लगबग सारे रियल स्वाल मेरे पास आ चुके हैं उनके अंस्वर जानने के लिए वीडियो को पूरा लाश तक देखिएगा और जिनोंने भी अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जितने भी दोस्त वीडियो को देख रहे हो तो फटा फट से सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओन करके ओल पे सलेक्ट कर लीजिए रोजाना SSC MTS का वीडियो देखने के लिए तो चलिए कोशन करते हैं फर्स्ट कोशन आपसे पूछा गया था वाइट मैन कप का समन्ध किस खेल से है तो इसका राइट आंस्वर होगा Lone Tennis से जी हां वाइट मैन कप का जो समन्ध है ये Lone Tennis से है तो Lone Tennis अगर आपने इसका आंस्वर किया है तो आपका आंस्वर बिलकुल सही होगा अगला कोशना आया था भारत की समप्रभुता एक्ता और अखंडता की रक्षा तथा उसे एच्छून रखने के मोली कर्तवियों का उलेक किस संख्या स्थान पर किया गया है तो आपको पता होगा आर्टिकल 51A में हमारे मोली कर्तवियों हैं वर्तमान में टोटल 11 मोली कर्तवियों हैं हमसे पूछा था समप्रुभुता एक्ता और अखंडता की जो रक्षा है न वो जो कहा गया है वो 11 में से कौन से नंबर के मोली कर्तवियों में का गया है तो तीन नंबर संख्या में का गया है तो तीन नंबर आपका राइट आंस्वर हो जाएगा या फिर इसे अपने 51C भी बोल सकते हैं ओप्शन में स्टुएंट ने कहा था कि 51C दिया था तो वो करेक्ट आंस्वर था अगला कोशन पूछा गया किस नंचेद के तहट उच नियाले रीट जारी कर सकता है देखे दोस्तों एक तो उच नियाले रीट जारी करता है और एक सरवोच नियाले करता है आपसे पूछा था उच्छ नियाले किस अनुछेद के तहत रीट जारी करता है तो आपका आंसर होगा अनुछेद 226 के तहत उच्छ नियाले रीट जारी करता है आने वाले सिफ्ट में अगर आपसे पूछ ले कि सुप्रीम कोट सर्वोच नियाले किस अनुछेद के तहत री राइट आंसर होगा, उत्र प्रदेश ने प्रधान मंत्री आवास योजना सहरी PMAYU पुरुषकार 2021 में पहला स्थान आसिल किया, इसके बाद करमेशिया मद्य प्रदेश और तमिल नाडू दूसरे और तीसे स्थान पर काबिज रहे, अगला कोशन पूछा गया, भगस्यां क के साथ और किन-किन को फांसी दी गई थी, तो इसका राइट आंसर होगा, सुखदेव थापर और सिवराम सत्गुरु को जो है ना, भगस्यां के साथ फांसी दी गई थी, और ये डेट भी पूछा आता एकसर, 23 मार्च 1931 को भगस्यां ने अपने सातियों, सुखदेव, थ पर और सिवराम राजगुरु के साथ 21 वर्सिये ब्रीटिस पूलिस अधिकारी जोन सांडर्स के हत्या के लिए फांसी दी गई थी, अगला कोशन पूछा गया, केलू चरण महापात्र किस नर्ते से बिलोंग करते हैं, तो केलू चरण महापात्र जो है ना, ये ODC नर्ते से को दिया गया था, ओप्शन में उस्ताद बिस्मिला खान भी था, और दोस्तों कला के छेतर में अगर पूछ ले ना, 2001 में भारत रतन किसे मिला है कला के छेतर में, तो आपको बता दों दोस्तों, लता मंगेशकर जी को कला के छेतर में 2001 में भारत रतन मिला, इसका अंसर पहारी हिस्सा को सिवालिक पहाडियां के नाम से जाना जाता है तो सिवालिक पहाडिया राइट आंसपर होगा सिवालिक को बहारी हिमाले का जाता है यह भारतिय उप महादिव के उत्तरी भागों में स्तित है अगला कोशने आये था निजाम खान को किस लोधी वन्स के नाम स जाना दाता है निजाम खान को सिकंदर लोधी के नाम से जाना दाता है तो सिकंदर लोधी आपका राइट यंजम खान। लोदी का जो शाशन था ना वो 1489 से 1517 में था अगला कोशन देखे दोस्तों ओलंपिक 1900 में कहां पर आयोजित हुआ था तो सन 1900 में ओलंपिक जो है न ये दोस्तों पैरिस फ्रांस में आयोजित किये गए थे तो राइट आंसर होगा पैरिस फ्रांस और 1900 में ग्रिशम कालन ओल प्रोटीन की कमी से होती है प्रोटीन की कमी से क्वाश योरकर रोग होता है तो क्वाश योरकर रोग आपका राइट आंसर हो जाएगा एक कोशन आया था पीलिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है तो ये विटामिन B12 की कमी से होता है बताना दोस्तों पीलिया रोग प किजिए ऐसा ही वीडियो रोजाना देखने के लिए सबसे पहले चेनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओन करके ओल पे सिलेक्ट कर लीजिए अगला कोशन आया था असम में फसल कटाई के वक्त कौन सा त्योहार मनाते हैं असम में फसल कटाई के वक्त बीहू त्योहार बो जनसंक्या गनतों है वो किस राजय का है कुछ या फिर आपसे आपसे पूछा था राजय नेक्स्ट कोशशन देख लेते हैं अगले question में आपसे पूछा है दोस्तों देखिए question में ये पूछा है कि Dr. B.R. Ambedkar किस समुदाई से समन्द रखते थे तो इसका right answer हो जाएगा ये एक महार परिवार से समन्दी थे तो महार जाती उस समय अचूच समझे जाती थी तो महार परिवार आपका right answer हो जाएगा इस question का next question देख लेते हैं अगले question में पूछा है फलों को पकाने के लिए किसका परियोग होता है तो ethylene ka परियोग होता है फलों को पकाने के लिए अगर ethylene option में नहीं था तो acetalene भी option में हो सकता है ठीक है या तो acetylene दिया होगा या ethylene दिया होगा अगला कोशना है था RBI जो बैंकों को रिंड देता है वहे किस दर पर देता है RBI जो बैंकों को रिंड देता है न वो reverse repo rate पे देता है तो reverse repo rate इसका अंस्वर हो जाएगा अगला कोशन है था भूटान की राजदानी क्या है थिम्पू भूटान की राजदानी है कल पूचा था भूटान का राश्ट्रे खेल जो की तिरंदाजी है अगला कोशन है था रिवर ओफ स्मोक नामक पुस्तक के लेकक कोन है रिवर ओफ स्मोक नामक पुस्तक के लेकक है अ नवंबर को ठीक है next question आयता कौन सी जलसंदी भारत और स्रिलंका को विवाजित करती है तो पाक जलसंदी भारत के तमिल नाडु राजिय और स्रिलंका के उत्री प्रांद को विवाजित करती है तो हमसे पुझाता जलसंदी का नाम जो कि भारत और स्रिलंका को लग करती है तो कोशन आया था जन संक्या वित्रन को कौन सा कारक परभावित करता है एक करता है भोगोली कारक सामाजिक परिस्तिती सांस्क्रतिक कारक और एक है आपका एकोनोमिक फैक्टर्स तो चारों में से एक ओप्षिन में दिया होगा एक ये बताना दोस्तों कोशन आया था क्या भीम बेट का मंदिर की सिल पे है कल भी ये पुछा था बताना ये वाला कोशन था क्या ठीक है तो ये थे आज के सारे कोशन वीडियो पूरा देखने के लिए जेहिन जे भारत